Hello everyone, this is Shikha Srivastow from Mathematics Firm. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज हम लोग Class 6 Chapter 8 i.e. Decibles में Exercise 8.3 का Question No. 2 solve करेंगे. Question is, राशिद has spent Rs. 35.75 for Maths Book and Rs. 32.60 for Science Book. राशिद ने Maths Book के लिए Rs. 35.75 रूपीज खर्च किया और Science की बुक के लिए Rs. 32.60 रूपीज खर्च किया. Find the total amount spent by राशिद. आपको बताना है कि उसने total कितना खर्च किया. यह वर्ड बेस्ट प्रॉब्रम है तो इसका solution भी है वर्ड में ही देंगे. यहां लिखे solution, लिखे amount spent by राशिद for Maths Book. for Maths Book. Maths Book के लिए उसमें कितना amount spent किया है? रूपीज 35.75 रूपीज 35.75 दें उसके बाद amount spent by राशिद for Science Book. Science Book के लिए उसमें कितना amount खर्च किया है? रूपीज 32.60 आपको total amount निकालना है. लिखे है यहाँ पर total amount spent by राशिद. इस इक पोस्टू total amount कैसे निकलेगा? दोनों amount को ऐड कर दीजिए. तो क्या होगा? रूपीज 35.75 प्लस रूपीज 32.60 आड करिए. 5 प्लस 0, 5. 7 प्लस 6, 13. कैरी आया 1. 6 प्लस 2, 8. 3 प्लस 3, 6. तो कितना आ गया? रूपीज 68.35 आप लास्ट में क्या लिखेंगे? टोटल एमाउंट इस्पेंट बाई राशेद इस इक्वल स्टू रूपीज 68.35 ओके? इस इस यूर एंसर. वोप स्ट्रेंट सापके एकलास अच्छी लगी होगी. मिलती हूँ अपनी नेक्स वीडियो में. तब तक के लिए बाई-बाई टेक केर.